Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूँ रुचिका और आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये मिट्टी के दिया का एक बहुत ही प्यारा सा क्राफ्ट। तो आप देख सकते हो ये बिल्कुल गोल नहीं है, थोड़ा सा ओवल शेप है। तो मैं जब दिवाली की शॉपिंग करने गई थी, मतलब दिया वगैरह लाने, तो मुझे ऐसा ये दिया मिला तो मेरे माइंड में आइडिया आ गया। मतलब मुझे बनाना तो पहले ही था, बट ऐसा जो शेप मैंने देखा तो मैंने फिर यही वाला दिया ले लिया। और ये जो छोटी वाली दियाली है इसको भी फिर मैंने दियालियों में से ढूंढ के थोड़ा सा जो ओवल शेप हो वैसी दियाली भी निकाल ली। एंड इसके बाद अब यहाँ पर जो थोड़ा सा इसका उभरा पार्ट है वो सैंड पेपर की हेल्प से सैंडिंग कर लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए और छोटे वाले दिया को भी इसी तरीके से स्मूथ कर लेंगे। तो ये बस प्रोसेस दो मिनट का ही है, इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, ना ही बहुत मेहनत लगेगी। तो दोनों को मैंने स्मूथ कर लिया है और इसके बाद मैंने लिया है मोल्डेड क्ले। तो इसे मैं दिया के ऊपर कुछ डिज़ाइनिंग करूँगी। तो डिज़ाइनिंग मैं बहुत ही सिंपल सिंपल सी ही करने वाली हूँ ताकि हर कोई इसको कर सके। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरीके से इसके कॉइल्स बना लिए और यहाँ पर देख सकते हो आप थोड़ा सा दिया टूट गया था तो वो मैंने क्ले से ही फिल कर लिया है। एंड फेविकोल लगा के उसी की हेल्प से हम ये कॉइल्स को चिपकाते जाएँगे। अगर आपका क्ले बिल्कुल ड्राई नहीं हुआ है तो विदाउट फेविकोल भी ये स्टिक हो जाएगा अच्छे से। तो आप चाहें तो लगाइएगा, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। अगर क्ले सूखा नहीं है तो आप ऐसे ही इसको चिपका सकते हैं। अगर क्ले थोड़ा सा भी सूख गया है तो फेविकोल ज़रूर यूज़ कर लीजिएगा। तो यहाँ पर दो लाइन मैंने बनाई है। उसके बाद आप देख सकते हो दिया का कुछ डिज़ाइन ऐसा है तो वो जगह मैंने छोड़ दी है। एंड इसके बाद पूरा इसी प्रोसेस से मैं इसी कॉइल से ऐसे राउंड राउंड करके पूरा दिया फिल कर लूँगी। तो बड़े दिया को मैंने पूरा कंप्लीट कर लिया है। इसके बाद जो छोटा वाला दिया लिया है उसको भी आ, मैं सेम सेम ही डिज़ाइन रख रही हूँ लगभग, तो इसको भी मैंने कॉइल से ही कंप्लीट कर लिया है। और इसके ऊपर भी मैं थोड़ी सी डिटेलिंग ऐड कर रही हूँ, वो भी मैं मोल्डेड क्ले की ही हेल्प से कर रही हूँ। तो यहाँ पर सिंपल सिंपल सी ही मैंने रखी है, तो आप देख सकते हो क्या क्या डिटेलिंग मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ एंड जिससे ये और भी सुंदर लगने लगेगा।
तो यहाँ पर देख सकते हो आप कुछ ऐसे सिंपल सिंपल सी ही डिज़ाइन मैंने क्रिएट कर ली है एंड इसके बाद मेरे पास ये कुछ क्ले के ही शेप रखे हुए हैं एंड ये मैं बता दूँ आपको ये मैंने कैसे बनाए थे। मतलब मैं एक क्ले वर्क ही कर रही थी तो क्ले हार्ड हो गया था एंड उससे कोई शेप बन नहीं रहा था, तो मैंने बस उसको हार्डली किसी तरीके से इस तरीके का ऐसा मोटा सा क्ले बनाया और कटर की हेल्प से, क्योंकि हाथ से ये कोई शेप नहीं बन रहा था तो कटर की ही हेल्प से मैंने इसको बस काट दिया था। तो इस तरीके के शेप मैंने रख लिए थे ताकि कहीं ना कहीं काम आ जाएँगे। तो आज मैं यही यूज़ कर ले रही हूँ एंड आप चाहें तो तुरंत बना करके भी इसको ऐसी डिज़ाइनिंग ऐड कर सकते हैं। अब ये वाले शेप मैंने ड्राइड लिए हैं, मतलब सूखी हुई क्ले है ये, तो आप इसको फेविकोल की हेल्प से भी चिपका सकते हैं या फिर थोड़ी सी मोल्डेड क्ले ताज़ी वाली ले लीजिए और उससे भी आप इसको चिपका सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर क्ले से ही इसको चिपका लिया है एंड छोटे वाले दिया पर भी हम कुछ सिमिलर डिज़ाइन ही क्रिएट कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर कुछ और डिटेलिंग ऐड करते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा मोल्डेड क्ले मैंने लिया है और कुछ इस तरीके का शेप देके और इसको बड़े वाले दिया में कुछ पीछे से इस तरीके से चिपका लेंगे। आप चाहें तो फेविकोल का यूज़ करिए, अदरवाइज़ अगर क्ले ताज़ी है तो तुरंत ही चिपक जाएगा। तो इस तरीके से मैंने चिपका लिया है और इसका कटर से ही थोड़ा सा ऐसे मुंह बना दिया है और थोड़ी सी डिटेलिंग ऐड कर दे रही हूँ। आप देख सकते हो ब्रश के पीछे वाले पार्ट को लेके एंड थोड़ा सा ये पेन लिया है मैंने और इस तरीके से इसकी आईज़ बन जाएंगी। तो अब I think आपको समझ में आ रहा होगा कि ये मैं क्या बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं ये टॉर्टाइज बना रही हूँ terracotta प्लेट से। तो आप इसको बना सकते हैं एंड ये काफ़ी सिंपल है, काफ़ी इजी है, तो रिक्रिएट ज़रूर कीजिएगा। एंड थोड़ा थोड़ा सा क्ले लेके कुछ इस तरीके से पीछे की ही साइड इनको स्टिक कर देना है, तो ये इसके लेग्स बन जाएंगे। एंड डिटेलिंग के लिए कटर से ही थोड़ा थोड़ा सा तीन जगह पे इस तरीके से बना देंगे तो ये पैर की डिटेलिंग हो जाएगी। अब इसके बाद टेल बनाने के लिए भी थोड़ा सा क्ले लेना है और उसको कुछ इस शेप में करके पीछे से लगा देना है, बट उस जगह पर कैमरा शायद प्ले नहीं हुआ तो वो मैं शो नहीं कर पाई आपको। एंड इस तरीके से मैंने दोनों में ही मुंह, पैर वगैरह, टेल वगैरह सब बना करके और उल्टा करके रख दिया था ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए। अब ऐसे टेल थोड़ी सी प्लेन प्लेन सी लग रही थी तो यहाँ पर भी मैंने पतले पतले से कॉइल्स बना के और इस तरीके से डिटेलिंग दे दी है। और एक लाइन मैंने मुंह पे भी दे दी है, मुंह ही कहोगे आप, गर्दन है जो भी है।
तो टोटली ड्राई होने के बाद मैं इसको ब्लैक कलर से कलर कर ले रही हूँ और इसको टोटली ब्लैक कर देना है, मतलब कहीं से भी क्ले वर्क दिखना नहीं चाहिए। टोटल इसको ब्लैक कर लिया है, आगे से भी और पीछे से भी, तो दोनों को ही मैंने कर लिया है। एंड इसके बाद इन दोनों को अच्छे से सुखा लेंगे, ब्लैक कलर बिल्कुल सूख जाना चाहिए। उसके बाद मैं यहाँ पर जो डिज़ाइन बनाई है उसको हाईलाइट करने के लिए एक्रेलिक कलर का ही गोल्डन कलर ले रही हूँ। एंड इससे मैं अच्छे से इनकी जो डिज़ाइन बनाई है मैंने उसको हाईलाइट कर लूँगी। एंड गोल्डन कलर मैं तब तक अप्लाई करूँगी जब तक ये पूरा गोल्डन नहीं हो जाता, क्योंकि मुझे इसका बिल्कुल एकदम परफेक्ट गोल्डन लुक चाहिए। अगर एक बार में आपका गोल्डन कलर परफेक्टली नहीं आता है, मतलब ये टोटल एकदम गोल्डन गोल्डन सा नहीं होता है, तो आप एक कोट अप्लाई करके इसको ड्राई कर लीजिए। एंड उसके बाद आप सेकंड कोट अप्लाई कर सकते हैं ताकि ये एकदम अच्छे से प्रॉपर गोल्डन कलर में आ जाए। तो छोटे वाले दिया को मैंने करके रख दिया है एंड बड़े वाले में भी आप देख सकते हो कुछ अच्छे से अच्छी क्वांटिटी में मैं गोल्डन कलर इसमें अप्लाई कर रही हूँ ताकि ये बिल्कुल अच्छे से उभर के आए सारी डिज़ाइनिंग। तो कंप्लीट होने के बाद आप देख सकते हो इनका लुक कुछ इस तरीके से है। एंड ये मैंने पेयर में बनाए हैं, मतलब एक बड़ा और एक छोटा, एक मदर टॉर्टाइज है और एक है बेबी टॉर्टोइज। आप चाहें तो सिंगल भी ट्राई कर सकते हैं, छोटा या बड़ा। एंड ये इनका बिफोर वार्निश लुक है। आप चाहें तो इनको एज इट इज़ रख सकते हैं या फिर आपके पास अगर वार्निश है, आप वार्निश अप्लाई करना चाहते हैं तो इनमें वार्निश भी अप्लाई कर सकते हैं। मेरे पास ये वुड वार्निश रखी हुई थी तो वो मैंने ऊपर से अप्लाई कर दी है। एंड अब आपको इसका मैं आफ्टर वार्निश लुक दिखाती हूँ। तो ये रहा इनका फाइनल लुक। एंड आप देख सकते हो ये टॉर्टोइज कितने क्यूट एंड कितने प्यारे से लग रहे हैं। एंड ऐसा माना जाता है कि घर में टॉर्टोइज रखना शुभ होता है, तो बहुत से लोग मार्केट से कछुए की मूर्तियाँ खरीद के लाते हैं, रखते हैं घर में, या फिर जीवित कछुआ भी रखते हैं। एंड मैंने तो इनको terracotta प्लेट से ही बना लिया है एंड मैं ये अपने घर में रखूँगी। एंड आप चाहें तो आप भी इनको रिक्रिएट कर सकते हैं एंड अपने घर में रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ आज का ये क्राफ्ट आइडिया आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरे ये बनाए हुए कछुए कैसे लग रहे हैं। एंड चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलती हूँ अपने किसी new and interesting craft video के साथ। Till then bye bye, take care, thanks for watching.